बुर्भमोनेंग प्यारे बच्चों बेटा आज अम संग्या शब्दों के बारे में पढ़ेगे एप एप जांटी का नाम…वस्तु का नाम…पशू का नाम…स्थान का नाम…ठीक है। आप इसमें एड कर सकते हैं इमारतों के नाम यह सभी संध्या कहलाते हैं संध्या शब्द कहलाते हैं कहीं आपको किसी व्यक्ति का नाम हो माली जी कोई संटेंस है उसमें किसी व्यक्ति का नाम आ रहा है वस्तु का नाम है परशु का नाम है किसी स्थान का नाम है तो वह सभी की क्या होंगे वह सभी संघ्या शब्दों है निन खार उस्मीं व्यक्ति को वर्षू का नाम होता हूं तो बिटा किसी व्यक्ति, वस्तु और पशू, स्थान और भाव के नाम को संगया कहते हैं आपड़र की तो पर देखें व्यक्ति के नाम आपना नाम भी है, मेरा नाम भी है, कुछ वो सब क्या है, संगया शब्ड है देखें एग्जांपल के लिए देखें पूजा, ठीक है, यह एक लड़की का नाम है, यस, यह एक लड़की का नाम है, चाहे लड़की का नाम हो, चाहे लड़की का नाम हो बेटा, वो संगय शव्ट होता है, नेक्स देखिया, वस्तुई के नाम में देखिया, वस्तुई के नाम कौन से होते हैं, आपके घर में तेबल पर आप बुक्स रखते हो, नोट बुक्स रखते हो है ना, तो मेज, घड़ी, मेज, यह देखो मैं आपको टूटो एक्जामपल्स बता रहे हूं, आप और भी आप राइत कर सकते हैं, और भी ओसकते हैं, ठीक है, इसमें आप भैस, गोड़ा, बक्री, और भी एड़ कर सकते हो स्थान के नाम, स्थान मतलो प्लेस, जगहे का नाम तो आप घर में रहते हो, घर भी एक जगह है आप कौन से शहर में रहते हो, आप रिवाडी में रहते हो तो घर और रिवाडी ये स्थान के नाम है आप कभी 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 घ्वूमने जाते हो छुट्टियों में ठीक है आप आफ कर देवर ये सब क्या हैender में ये सब स्थान के नाव है ठीक है तो मैंने आपको व्यक्ष्टियों के टू पस्थमों के पस्थान के टूटो आजय जाम्पर्स विए ठीक है आप पूर भी राइड कर सकते हो और लर्न भी कर सकते हो ठीके बेकर तो यह हैं आपके संग्या सब आप सबी इन्हें अच्छे से लर्न करेंगे धन्यवाद